हेलो दोस्तों, नमस्कार, मेरा नाम है रोहित कुमार, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से। और आज चलिए शुरुआत करेंगे, नए चीज़ की शुरुआत कर रहे हैं, शंकु। थोड़ी डिटेल में समझाएंगे, बात को पूरी तरीके से समझेंगे। अगर आपने आप अभी तक शंकु को नहीं समझा है तो समझ जाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं शंकु को जानते हुए, समझते हुए क्या होता है आखिर में शंकु। तो भाई शंकु आपने कोन तो सुना होगा ना, देखिए कोन आपने सुना होगा। आपने क्या-क्या चीज़ें देखी हैं इस आकृति की, पहले तो पहचान लेते हैं। अगर आपने देखा है हैप्पी बर्थडे वाली अपनी टोपी होती है, जोकर की टोपी होती है, कॉफ़ी वाली जो आइसक्रीम होती है वो होती है, कीप होती है, कीप जिससे तेल अपन डालते हैं बोतल में, ठीक है, वो होता है। और कोन आपने सुना होगा, कोन मेहंदी लगाने वाला कोन होता है ना, ऐसे लगा के बनाते हैं, वो हिस्सा जो होता है, अगर आपने गौर किया होगा वो भी तो ऐसे ही होता है ना, वो भी कोन। शंकु को अंग्रेजी में कोन ही कहा जाता है, इसलिए कोन वाली जो मेहंदी होती है, जो मेहंदी होती है लगाने के लिए गीली वाली, वो इसी फॉर्म में रखी जाती है, इसी पैकेट में पैक करके आती है, इसको कहा जाता है कोन। अरे यार अंग्रेजी में कोन लिखा जाता है, हिंदी में नहीं लिखना चाहिए। हाँ जी, तो उसको कहते हैं हिंदी में अपन शंकु। तो शंकु से आपने आ, बहुत बार इससे मेल व्यवहार बनाया है, यहाँ तक कि अगर ये जो हम ले रहे हैं हमारे पास मार्कर है, मार्कर का जो बीच वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा बेलनाकार है, बेलन हमने पिछली वीडियो में समझा था। ऊपर वाला हिस्सा शंकु आकार है, शंकु के आकार का कोन, आ, कोनकल है, कोन के आकार का है, तो ये शंकु कहलाता है। अब शंकु में होता क्या क्या चीज़ें हैं अगर आपने समझा है तो, तो ये वाला हिस्सा, और हाँ चुरमुरा वाला तो वो तो भूल ही गए अपन, जो भी पेज मिलता है तो उसको ऐसे गोल गोल घुमा के तो चुरमुरा, दो रुपये चुरमुरा बेचने वाला काम करते थे ना क्लास में, तो वही वाला काम है। यहाँ पे इसकी कुल कितनी सतहें हैं, दो सतहें देखने को मिलती है। एक नीचे वाला हिस्सा जो समतल सतह मिल जाता है, जिसको टिका के रखने पर, जिस पे रखने पर टिका रहता है, ये हिलता नहीं है, ये कहलाता है समतल वाला हिस्सा। दूसरा यहाँ पे मिल जाएगा गोल वाला हिस्सा, जिसको वक्रतल कहते हैं या फिर वक्र पृष्ठ कहते हैं। ये दो हिस्से होते हैं, दो सतहें देखने के लिए मिलती हैं। अब यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें हमको यहाँ पे ज्ञात करनी है आपके हिसाब से, आपके जो चैप्टर में है वो, तो जानना ये है कि आधार ये देखने पे कैसा दिखाई देगा, वो वृत्ताकार पूर्ण वृत्त के रूप में रहेगा। इसकी एक त्रिज्या होती है जो कि इसकी त्रिज्या कहलाएगी, यही सेम टू सेम त्रिज्या। अगर आप नीचे से देखेंगे तो कुछ ऐसा दिखाई देगा और उसकी एक त्रिज्या होगी। अगर ऐसे इधर से इस साइड से देख रहे हैं तो आपको कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है, या फिर इमेजिन कीजिए कि ऐसा कुछ है और यही है इसकी आधार की त्रिज्या। ये इसकी सीधी ऊंचाई है, कितना ऊपर कितना ऊंचा है, ये सीधी इसकी ऊंचाई है, इसको स्मॉल एच से दिखाते हैं। ये जो तिरछा दिखाई दे रहा है, तिरछा हिस्सा जो दिखाई दे रहा है, ये इसको कहे जाते हैं इसकी तिरछी ऊंचाई और एल से रिप्रेजेंट किया जाता है। ठीक है, ये चीज़ें होती हैं। अब यहाँ पे इनको अक्षर ये क्या क्या रिप्रेजेंट किया जाता है, ऐसा क्यों किया जाता है, इनके अंग्रेजी वाले नाम के साथ में इनका ऐसा समझौता रहता है। तो इनकी त्रिज्या, त्रिज्या को किससे रिप्रेजेंट करते हैं आप, आर से रिप्रेजेंट करते हैं। ऊंचाई, ऊंचाई को आप सीधी ऊंचाई भी कह सकते हैं या फिर सीधे सीधे आप ऊंचाई रखिए, भाई ऊंचाई ही रखिए, ऊंचाई को एच से रिप्रेजेंट करते हैं। तिर्यक ऊंचाई, ऊंचाई या तिरछी ऊंचाई कहा जाता है। अब हाँ, यहाँ पे तिर्यक ऊंचाई, छोटी सी बात, मेरे मन में हमेशा डाउट आता रहता है कि ऊंचाई और तिर्यक ऊंचाई में हम डिफरेंस कैसे करेंगे, यहाँ पे जब सवाल में आएंगे तो हम कैसे अलग-अलग समझेंगे। तो जब भी आपको ऊंचाई सीधे सीधे कहना होगा, जब भी ऊंचाई के बारे में आएगा, एच के बारे में बात करनी होगी, वहाँ पे सिर्फ ऊंचाई कहेगा या सीधी ऊंचाई कहेगा। और जब भी तिरछी ऊंचाई एल के बारे में बात कहने की बात आएगी, वहाँ पे हमेशा तिर्यक, तिरछा या फिर तिरछी ऊंचाई कहा जाएगा, उसको एल से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये सारी चीज़ें हो गई। इसके बाद इन तीनों के बीच में एक रिलेशन होता है, एक संबंध होता है, वो कैसा होता है अगर आप इसको ध्यान से देखें। अगर हम यह त्रिभुज लेते हैं ए बी सी, इस त्रिभुज को लेते हैं, हम उसको दोबारा बना लेते हैं। यहाँ पे अगर हमने इस त्रिभुज को लिया है तो आप देख सकते हैं कि इसमें यहाँ पे नब्बे अंश का कोण था, यहाँ पे भी नब्बे अंश का कोण है ए बी सी। तो जब यहाँ पे एक नब्बे अंश का कोण बन रहा है तो क्या आपको याद आ रहा है कुछ? जी हाँ, बिल्कुल याद आ रहा होगा। याद आ रहा होगा कि यहाँ पे लग सकता है पाइथागोरस प्रमेय। नब्बे अंश के सामने वाली भुजा कर्ण हो जाती है, ये सीधा सीधा हिस्सा जो लंब है, नीचे वाला हिस्सा आधार है। लंब आधार और कर्ण के बीच का जो रिलेशन होता है वही यहाँ पे प्रयोग किया जाएगा और वही लगेगा। एल, एच और आर के बीच का जो रिलेशन होता है वो क्या होता है, एल स्क्वायर बराबर H square plus R square. ये पाइथागोरस प्रमेय से निकाला गया है। कैसे निकाला गया फिर से समझते हैं। यहाँ पे देखेंगे नब्बे अंश के सामने वाले हिस्सा कर्ण कहलाता है, नीचे वाला हिस्सा आधार कहलाता है और ये वाला हिस्सा लंब कहलाता है। पाइथागोरस प्रमेय कहता है कि कर्ण का स्क्वायर, कर्ण जो भी भुजा है उसका वर्ग बराबर होगा लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर ये होता है। अब अगर इसके लिए लंब लिया, कर्ण लिया जाए, कर्ण कौन होगा? ये तिरछी ऊंचाई ही अपना कर्ण होगी, इसलिए एल स्क्वायर बराबर लंब, लंब ये सीधी ऊंचाई एच जो दिखाई दे रही है, यही सीधी ऊंचाई लंब के रूप में काम करेगी, एच स्क्वायर प्लस आधार त्रिज्या आर के रूप में काम करेगा, आर स्क्वायर. इस प्रकार से इनके बीच का ये रिलेशन बन पाता है और ये बन जाता है, कम हो गया। इनके बीच में ये संबंध आपको याद रखना है, क्योंकि सवालों में आपसे हो सकता है कि कुछ अलग-अलग घुमा के पूछा जाए, ठीक है। तो आपको जिन चीज़ों की ज़रूरत होगी उसके अलावा कुछ चीज़ें दी जाएंगी, और जिनकी ज़रूरत मतलब जो आपको वास्तव में प्रयोग में लानी है वो ना दी जाएंगी, तो आपको खोजना होगा, इसका भी प्रयोग करना होगा। अब आगे आगे बात को बढ़ाते हैं। यहाँ पे हमें मुख्य रूप से दो चीज़ें जाननी होती हैं। एक तो होता है पृष्ठीय क्षेत्रफल। पृष्ठीय क्षेत्रफल में भी दो प्रकार के पृष्ठीय क्षेत्रफल होते हैं। एक तो अगर वक्र पृष्ठ दिखाई देता है वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, और फिर संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, और तीसरी चीज़ जो अलग वाला चीज़ है वो आयतन है। तो ये दो चीज़ें आपको समझनी है। तो पृष्ठीय क्षेत्रफल के बारे में जान लेते हैं। पृष्ठीय क्षेत्रफल, ये पृष्ठीय क्षेत्रफल होता क्या है वास्तव में? ऊपर ऊपर अगर आपके पास ऐसा कोई है चीज़, अगर आपको अगर टोपी ही बनानी हो तो आपको कितने क्षेत्रफल का कागज़ लगेगा, मैक्सिमम कितने का कागज़ की ज़रूरत होगी, वही निकालने का जो वही हमारे पास क्या होता है, पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है। मान लीजिए अगर आपके पास ऐसा कोई वस्तु है, आपने ऐसा बनाया, इसके ऊपर कागज़ लपेटना है, तो कितने क्षेत्रफल का कागज़ आपको लगेगा, उसकी माप ही पृष्ठीय क्षेत्रफल कहलाएगी। अब इसमें दो प्रकार के हो गए। एक तो आप यूँ कह सकते हैं कि हमने केवल इधर किनारे किनारे ही कागज़ लपेटा है, इधर इधर वाले छोड़ दे रहे हैं, हम लोग गुलदस्ता अपन बना रहे हैं तो इधर इधर ही पन्नी लपेट रहे हैं, मतलब गुलदस्ता तो ऐसे ही बनेगा ना भाई, गुलदस्ता ऐसे ही रहेगा। यहाँ पे फूल वूल मान लीजिए रख लेते हैं और यहाँ पे पन्नी रहेगी। पन्नी अगर लपेटना है, केवल पन्नी लपेटना है इधर इधर, तो वहाँ पे कौन सा कौन सा पृष्ठ बनेगा, ये हिस्सा बन जाएगा वक्र पृष्ठ, वक्र पृष्ठ, ठीक है। और मान लीजिए कोई दूसरा पैकेट पैक कर रहे हैं जिसमें इधर भी पन्नी लगानी, इधर भी पन्नी, इधर पूरा कवर करना है, तब यहाँ पे आ जाएगा संपूर्ण पृष्ठ। तो दोनों प्रकार के अलग-अलग चीज़ें निकाल सकते हैं। तो पृष्ठीय क्षेत्रफल में सबसे पहले आ जाता है वक्र पृष्ठ। वक्र पृष्ठ, वक्र पृष्ठ, इसका वक्र पृष्ठ कैसे निकाला जाएगा, तो इसके वक्र पृष्ठ का फॉर्मूला होता है पाई आर एल। याद कर लीजिए ये कहाँ से निकल के आया है, इसके बाद जानने की ज़रूरत नहीं है और खोजने पे मिलता भी नहीं है, आपको बस याद कर लेना चाहिए। पाई आर एल क्या होता है, पाई, पाई का मान अपना बाईस बटे सात ही होता है, पाई का मान क्या होता है हमेशा बाईस बटे सात होता है, और आर का मान क्या होता है, यहाँ पे जो भी त्रिज्या रहेगी वो, और एल, एल का मान ये तिरछी ऊंचाई एल को रखा जाता है। यहाँ पे सीधी ऊंचाई का कोई ना काम नहीं है। हो सकता है, हो सकता है कुछ क्वेश्चन में आपको त्रिज्या दी जाए, ऊंचाई दी जाए, वक्र पृष्ठ आपसे पूछ लिया जाए। ऐसी स्थिति में पाई आर एल लिखना है, एल लगाना है, लेकिन एल हमारे पास मालूम नहीं है, तो हम ये वाला फार्मूला लगाएंगे, पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे, मतलब एल स्क्वायर बराबर H square plus R square लगाएंगे, तब जाके एल का मान निकालेंगे, तब जाके उसमें रखेंगे, तब काम हो पाएगा। ऐसी स्थिति आ सकती है। तो वक्र पृष्ठीय क्षेत्र क्षेत्रफल के लिए पाई आर एल लग जाएगा आपके फार्मूला, यानी कि केवल यह किनारे किनारे पन्नी लगानी है। तो अगर पूरी तरीके से कवर करना है तो उसको कहा जाएगा संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल में आपका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल तो लिया ही जाएगा, यानी पाई आर एल इधर तो आपने कवर किया ही, साथ में ढक्कन भी लगाया, ऊपर से इसको बंद भी किया, तो वो कैसा है, ये वृत्ताकार है, और वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। तो यहाँ पे जोड़ देंगे पाई आर स्क्वायर को, पाई आर स्क्वायर, ठीक है, इसका क्षेत्रफल, ये ऊपर वाले ढक्कन का क्षेत्रफल, ये नीचे वाला ढक्कन जो दिखाई दे रहा है इसका क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर जोड़ देंगे। यहाँ से कुछ कॉमन हो रहा है, क्या कॉमन हो रहा है, पाई भी दिखाई दे रहा है, आर भी दिखाई दे रहा है, निकाल लेते हैं, एल प्लस आर दिखाई दे रहा है अब बचा हुआ। देखिए पाई आर पाई आर कॉमन ले लिया, इसके पास दो ही आर था, एक ही निकाला, एक ही बचा रह गया, तो आर प्लस एल बच गया, एल प्लस आर, या फिर इसको आपकी किताब में अगर देखने को मिलता है तो आर प्लस एल के रूप में मिल जाता है। तो ये हो गया आपका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल जो आपके शंकु में काम करेगा। और एक चीज़ और आ जाता है, आयतन। जी हाँ, आयतन। आयतन का मतलब आपने मेहंदी खरीदी है, आपने मेहंदी खरीदी है, उसके अंदर कितनी मेहंदी भरी हुई है उसका आयतन, यही नापने का काम होता है आयतन में। तो आयतन को कैसे नापा जाएगा, इसके लिए फार्मूला होता है एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच। ये सब कैसे मिला, थोड़ा आइए डिटेल में समझते हैं। कैसे समझना है भाई, आपने शंकु बेलन का आयतन पिछले क्लास में पढ़ा था, बेलन का आयतन पढ़ा था कि बेलन कुछ ऐसी आकृति होती है, ये रही है बेलनाकार आकृति। अब इसका आयतन क्या होता है, आधार का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर गुणते ऊंचाई, H, जो कि मिल जाता है, बन जाता है pi r square h, pi r square h बन जाता है। अब अगर शंकु के देखा जाए, शंकु इसी से बना हुआ हिस्सा है, बस वो आधार सेम टू सेम रखता है, लेकिन ऊपर जाके इसे मिल जाता है, ऐसे मिल जाता है। यानी ये वाला हिस्सा अपना शंकु है, बाकी हिस्सा अपना बेलन का हिस्सा कम हो गया। तो अगर ध्यान से समझा जाए या फिर प्रयोगों द्वारा ये देखा गया है, ऐसा समझा गया है कि अगर त्रिज्या समान रखी जाए, ऊंचाई समान रखी जाए और बेलन और शंकु दो अलग-अलग चीज़ें ली जाए, तो उसी आधार और उसी ऊंचाई का बेलन और उसी आधार, उसी आधार और उसी ऊंचाई का कोई शंकु, अगर शंकु के आकार का कोई बर्तन लिया जाए, उल्टा बर्तन लेते हैं, इधर तो खुला हुआ आप उल्टा देख लेंगे, ऐसा कोई बर्तन लिया जाए तो इस बर्तन से अगर इसमें पानी भरा जाएगा, पहले इसमें पूरा फुल कीजिए, फिर इसमें भरिए, फिर भरिए, फिर भरिए, तीन बार में ये पूरा भर जाता है। तीन बार ही लगते हैं, तीन बार में इस बर्तन से इसमें भरा जा सकता है। आपकी किताब में भी है, नाइन्थ वाली किताब में अगर आप देखेंगे तो यही सेम चीज़ प्रयोग करके दिखाया गया है कि इसमें जब भरेंगे तो तीन बार में, पहली बार में इतना भरेगा, दूसरी बार में इतना भरेगा, तीसरी बार में पूरा भर जाएगा। इस वजह से यानी कि तीन बार में भर जाता है, तो इससे पता चलता है कि जो शंकु का आयतन होता है वो बेलन का एक तिहाई है, यानी तीन भाग के बराबर, तीसरे भाग के बराबर। तो इसी वजह से यहाँ पे देखेंगे ये जो हिस्सा दिखाई दे रहा है, हम निकाल रहे हैं शंकु का आयतन। शंकु के आयतन में ये बेलन के आयतन का सूत्र लगाया गया है पाई आर स्क्वायर एच, और उसी में एक बटे तीन से गुणा कर दिया गया है, यानी कि तीन से भाग कर दिया गया है, यानी कि एक तिहाई कर दिया गया है, जिससे हमें शंकु का आयतन प्राप्त हो जाता है। तो शंकु का आयतन बहुत ही आसान प्रक्रिया है, उसका फार्मूला याद करना। अगर आपने बेलन का फार्मूला याद किया तो उसी में एक बटे तीन से गुणा कर दीजिए तो आपको शंकु का आयतन का फार्मूला याद हो जाएगा, पता चल जाएगा। तो इस प्रकार से ये पूरा प्रश्न, मतलब ये पूरा शंकु खत्म होता है। इसमें मुख्य रूप से जो जो चीज़ें थी, जो जो फार्मूले थे, आपको बता दिए हमने। इसी प्रकार से इस पे आधारित प्रश्न आते हैं और हम बड़े आराम से कर सकते हैं इसमें से। ऐसे कोई समस्या नहीं होती कि शंकु कहीं पे कोई प्रॉब्लम क्रिएट करे। हालांकि आप, आपने शंकु को बा-, बहुत बार देखा है, कई बार उसका प्रयोग भी किया है, आपने पैकिंग भी की है, तो इसके बारे में समझ रहे होंगे कि कहाँ कहाँ क्या क्या हो रहा है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको ये जानकारी समझ में आई होगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे अगले वीडियो में। बाय।